हेलो दोस्तो आपका स्वागत है हमारे चैनल स्पोर्ट लाइट बुरुजी में दोस्तो आज इस वीडियो में बात करेंगे रेड्मी 7 के बारे में दोस्तो रिसेंटली शाओमी ने लॉंच कर दिया 18 मार्ज को अपना रेड्मी 7 फोन जो कि चाइना मार्केट में लॉंच किया है काफी अच्छा फोन है बजर रेंज में काफी अच्छे फीचर के साथ लॉंच किया गया है तो आज इसी वीडियो में हम बात करेंगे इसी Redmi 7 के बारे में, दोस्तों ये Redmi 7 का front style बात करें तो ये dot notch के साथ आता है, जिस पर 6.2 inch का HD plus display है, not full HD, ये HD plus display है, जिसको conning gorilla glass 5 से protected दिया गया है, बात करते हैं, इसके display ratio की तो दोस्तों 19.9 ratio का ये display है, और IPS technology के साथ आता है, बात करें से इसके back side की तो दोस्तों back side पर polycarbonate body इस्तमाल में किया गया है, और दोस्तों इस पर back side पर gradient color का finish है, काफी हद तक इस phone को attractive बनाने के लिए, back side पर भी दोस्तों protection दी गई है, nano P2i coating दी गई है, जिससे बारिस की कुछ बूंदे तक ये phone को बचा लेगा, और काफी हद तक ये बारिस में बच सकता है, अगर हलकी बूंदे परे तो इस पर, back side पर दोस्तों 12 plus 2 megapixel का camera setup है, front side पर 8 megapixel camera selfie के लिए दिया गया है, back side पर दोस्तों fingerprint sensor है, और दोस्तों front side की बात करो तो यहाँ पर face unlock का support भी है, अब बात करते है इसके battery power की तो दोस्तों ये phone आता है 4000 megahertz के battery के सांथ तो काफी अच्छा improvement है दोस्त करता है, और दोस्तों अगर slot की बात करें तो यहाँ पर hybrid slot के बदा है dedicated microSD card का slot है, यानि कि आप एक ही time पर 2 sim के सांथ 1 microSD card भी लगा सकते हैं, अब बात करते हैं इसके software version की तो दोस्तों ये आता है MIUI 10 के सांथ जो की Android Piper Base है, Android 9 पर Base है, अब बात करते हैं इसके processor की तो दोस दोस्तों इस पर लगा गया है Snapdragon 632 का processor और साथ ही साथ Adreno 506 का GPU, Honor 8C और Asus Max 2 दोनों में ही similar यह processor देखा गया था, तो काफी हत तक यह phone को टकर देगा, दोस्तों Adreno 506 का GPU इस फोन में तो काफी हत तक gaming experience को better बनाने के लिए, अब बात करते हैं ये budget range का phone काफी हत तक features के मामले म Antutu Benchmark भी इसका 1,5,000 के आसपास है, तो यह phone काफी हत तक range के phone को टक कर देगा दोस्तों, बात करते हैं इसके storage variant की बास, दोस्तों RAM और storage variant की तो यह phone आता है 3 color में, जो की 3 color है black, blue, red और साथिसा storage variant में दोस्तों यह आता है 2GB प्लस 16GB, साथिसा 3GB प्लस 32GB, 4GB प्लस 64GB, जो क इसका top model है, दोस्तों 2GB प्लस 16GB जो आता है 699 Yuan के साथ, जो की आता है 7100 के approach में होता है, अब 3GB प्लस 32GB जो है दोस्तों 799 Yuan, जो लगबग 8100-200 के आसपास होगा, दोस्तों इसके top model की जो तो वो आता है 999 Yuan, जो लगबग 10,000 के आसपास, तो यह दोस्तों 10,000 में अपने Redmi Note 7 को competition दे रहा है, साथी साथ, यह अलग इसी range के budget phone में काफी अच्छा device है दोस्तों, फिलाल के लिए इतना है दोस्तों, वीडियो पसंदा है तो लाइक करना बिल्कुल मुद बुले, साथी साथ, शेयर करना बिल्कुल मुद बुले, अगर आपने चैनल पर नए है तो subscribe करकर बेल आइकन दबा दीजिए तोस्तों तक मुझे support मिल सके हैं, मैं इसी तरह आपके लिए content बनाता रहा हूँ, तो मिलते हैं किसे अगले वीडियो में, किसे अगले टॉपिक पर, तब तक YouTube पर वीडियो देखते रहे हैं, entertain होते रहे हैं और अपना ख्याल रखिए